नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Vijay Kumar Giri और मैं आप लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Suga Classes for agriculture. दोस्तों, आज हम लोग fundamental of entomology का सातवां लेक्चर पढ़ेंगे। इससे पहले वाले लेक्चर में मैंने इंसेक्ट के बारे में काफ़ी जानकारियाँ दे दी हैं। इंसेक्ट के कौन कौन से पार्ट होते हैं, इनकी आंख कैसे होती है, इनके माउथ पार्ट कैसे होते हैं, माउथ पार्ट का मॉडिफिकेशन कैसे होता है, मतलब उनके एक्सटर्नल एनाटॉमी जितनी थी इंसेक्ट की, इसके बारे में सब बता चुका हूँ। आज से हम लोग शुरू कर रहे हैं इंटरनल एनाटॉमी ऑफ grasshopper, यानी कि किसी इंसेक्ट के इंटरनल पार्ट में, शरीर के आंतरिक भाग में कौन-कौन सी चीज़ें होती हैं, आज से हम उनका डिस्कशन करेंगे। और इसमें grasshopper को जानते हो क्यों लिया गया है? क्योंकि grasshopper का अध्ययन करना आसान होता है और grasshopper आसानी से मिल जाते हैं और ये बड़े होते हैं, तो इनमें जो भी पार्ट का हमको अध्ययन करना होता है वो थोड़ा बड़े-बड़े होते हैं और हमको क्लियर दिख जाते हैं, इसीलिए हम लोग इसी का अध्ययन करेंगे और लगभग इसी टाइप से सभी कीटों में इंटरनल, इंटरनल ऑर्गन होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इंटरनल एनाटॉमी ऑफ grasshopper. अब देखो, इंटरनल एनाटॉमी में जो डाइजेस्टिव सिस्टम है ये सबसे महत्वपूर्ण सिस्टम है। उसके बाद रिस्पिरेटरी सिस्टम है, सर्कुलेटरी सिस्टम है, नर्वस सिस्टम है और काफ़ी और कई सिस्टम हैं, आगे रिप्रोडक्टिव सिस्टम है। लेकिन आज हम लोग पढ़ेंगे डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में, यानी कि पाचन तंत्र के बारे में। कोई भी मानव हो या कोई इंसेक्ट हो, जब वो भोजन करता है तो भोजन से एनर्जी लेने के लिए, भोजन से एनर्जी और पोषक तत्व प्राप्त करने के लिए उस भोजन को पचाना जरूरी है, यानी कि डाइजेस्ट करना जरूरी है। तो इसी भोजन को डाइजेस्ट करने के लिए हर इंसेक्ट में और चाहे हर आदमी में, हर ह्यूमन बीइंग में, सब में डाइजेस्टिव सिस्टम होता है जो खाए गए भोजन को पचाता है और शरीर को पोषण देता है और एनर्जी देता है। तो आज हम लोग पढ़ेंगे इंसेक्ट का डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में। पाचन तंत्र के अंतर्गत पाचन अंग अर्थात आहार नलिका और पाचन क्रिया विज्ञान का अध्ययन किया जाता है। मतलब डाइजेस्टिव सिस्टम में हम डाइजेस्टिव सिस्टम में कौन-कौन से अंग उपयोग में आते हैं इसका, और कैसे कैसे भोजन डाइजेस्ट होता है इसका अध्ययन करते हैं। अब देखो, सबसे पहला होता है भोजन के डाइजेस्टिव सिस्टम का पहला पार्ट जो है वो क्या है, एलिमेंट्री कैनाल। ये जो होता है ये यहाँ से लेके यहाँ तक का भाग, इसको हम क्या कहते हैं, एलिमेंट्री कैनाल कहते हैं। टिड्डे के आहार नाल की एक खोखली नलिकाकार रचना है जो आकार में कहीं मोटी और कहीं पतली होती है। ठीक, देखो जैसे यहाँ पर मोटी है, यहाँ आगे ये पतली है, फिर यहाँ आगे जाके पतली हो गई है, तो ये कहीं मोटी और कहीं पतली होती है और एक खोखली पाइप जैसी संरचना होती है, नलिकाकार संरचना होती है, जिसको हम क्या कहते हैं, आहार नलिका। ऐसे आदमियों में भी आहार नलिका होती है, हमने हाई स्कूल में पढ़ा होगा। अब देखो निगलने वाले अंग जिससे जिसमें मुख भी सम्मिलित है, इसे हम प्रोओरल कैविटी कहते हैं। ये वाली ये वाला जो भाग होता है इसको हम क्या कहते हैं, यहाँ से इतना भाग, इसको हम प्री ओरल कैविटी कहते हैं। इसको कई भागों में बांटा गया है, एलिमेंट्री कैनाल को कई भागों में बांटा गया है, जिसमें सबसे पहले भाग को इसको हम क्या कहते हैं, प्री ओरल कैविटी। उसके बाद दूसरे को हम क्या कहते हैं, यहाँ से एलिमेंट्री कैनाल, और उसके बाद एसेसरी ग्लैंड। यहाँ से यहाँ तक जो क्या है ये एलिमेंट्री कैनाल है और ये क्या है, एसेसरी ग्लैंड, यानी कि सहायक ग्रंथियां हैं। अब देखो, अब जो ये प्री ओरल कैविटी होती है ये क्या होता है, इसके बारे में हम थोड़ा सा जान लेते हैं। यह मुखांग के मध्य का स्थान होता है। ये जो बीच में थोड़ा सा स्थान दिख रहा है, इसी स्थान को हम क्या कहते हैं, प्री ओरल कैविटी, जो कि हाइपोफेर्निक्स, ये जो हाइपोफेर्निक्स है इसके द्वारा दो भागों में बटा होता है। पहला भाग कौन सा होता है, पहला भाग होता है साइबेरियम और दूसरा भाग क्या होता है, सेलिवेरियम। ठीक, ये जो सेलिवेरियम होता है यहीं पर आहार की जो ला, लार नलिका होती है, ये जो सेलिवरी ग्लैंड होती है, यही आके यहाँ सेलिवेरियम में खुलती है। भोजन सेलिवेरियम में चबाया जाता है। इंसेक्ट जो मैंडिबल और मैक्सिला से मैक्सिला से पकड़कर और मैंडिबल से जो उतरते हैं, उतरने के बाद जो चबाने का काम होता है वो यहीं पर होता है तथा वहीं पर लार मिलाया जाता है, क्योंकि सेलिवरी ग्लैंड से जब लार आएगा यहाँ पे तो इसी जो ये थोड़ा सा छोटा सा भाग दिख रहा है यहाँ पे, यहीं पे चबाया जाएगा भोजन और चबाते समय लार भी मिलाया जाएगा। जैसे हम लोग जब भोजन को मुख में रख के चबाते हैं तो मुख में लार धीरे धीरे मिल जाता है, तो उसी प्रकार से इंसेक्ट में भी मिल जाता है। फिर आगे क्या है, मुख्य आहार नाल, प्रीओरल कैविटी हो गई। अब प्रीओरल कैविटी के बाद एलिमेंट्री कैनाल, यहाँ से लेके यहाँ तक को हम पूरा एलिमेंट्री कैनाल के अंतर्गत रखते हैं। इसको हमने तीन भागों में बांटा है। तीन भाग कौन कौन से, पहला है फोरगट यानी कि स्टोमेडियम, दूसरा क्या है मिडगट यानी कि मेटास्टोडियम, जिसको हम वेंट्रिकुलस कहते हैं। अब फिर अगला क्या है, हिंडगट, जिसे हम प्रोक्टोडियम भी कहते हैं। अब देखो इसको याद कर से कैसे करते हैं, फोरगट, मिडगट, हिंडगट, इसको ऐसे लाइन से याद कर लो। कैसे, F M H, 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 ऐसे याद कर लो। एक ट्रिक इसकी और भी है, फोरगट, मिडगट, हिंडगट, हमको इसका सीक्वेंस नहीं याद होता कि आगे कौन सा रहेगा, आगे फोरगट रहेगा कि हिंडगट रहेगा। इसमें मिडगट का तो नाम से पता चल रहा है कि हाँ ये मिडगट है तो ये बीच में रहेगा, मिड मतलब बीच में रहेगा, लेकिन फोरगट और हिंडगट नहीं याद होता है। फोरगट को फॉरवर्ड कहते हैं, फॉरवर्ड मतलब आगे, तो इसको हम फोरगट को फॉरवर्ड से याद कर सकते हैं कि इसको अगला भाग जो होता है इसको हम फॉरगट कहते हैं, और जो मिड वाला भाग होता है उसको मिडगट कहते हैं, और जो पीछे होता है उसको हम हिंडगट कहते हैं। ठीक, अब देखो फोरगट या स्टोमेडियन जो होता है यह आहार नलिका का अगला भाग है जिसका मुख्य कार्य भोजन को जमा करना है। जब यहाँ पर यहाँ पर सेलिवेरियम में भोजन जो कुछ चबाया जाता है, चबाने के बाद यहाँ पे आके क्या होता है, फोरगट में इसको आके जमा कर लिया जाता है इंसेक्ट द्वारा। इसको निम्नलिखित भाग में विभाजित करके हम फिर अध्ययन करते हैं। सबसे पहला ये होता है फेयरनिक्स, उसके बाद दूसरा है ओइसोफेगस। अब ओइसोफेगस के बाद फिर क्रॉप है, ये है फेयरनिक्स, फिर ओइसोफेगस और फिर क्रॉप। अब ये जो तीनों हैं वो इसी इसी वाले बड़े से भाग के अंग हैं। ये जो यहाँ से यहाँ तक ये एक सेल टाइप का दिख रहा है, इसी के ये तीनों भाग हैं, फेयरनिक्स, ओइसोफेगस, क्रॉप और एक है गिजार्ड। यहीं पे यहीं पे क्रॉप और गिजार्ड यहीं पे इतने पे जो लगा होता है उसको हम गिजार्ड बोलते हैं। बाहर से देखने में नहीं पता चल रहा, लेकिन अंदर से ये एक गिजार्ड होता है जो वाल्व के रूप में काम करता है। अब देखो फिर इसमें जो फोरगट था, फोरगट में जो फेयरनिक्स था, फेयरनिक्स यानी कि ये वाला, ये ये पतली सी पाइप है, इसका क्या कार्य होता है, यह पूर्व मुख गुहा और ओइसोफेगस के मध्य में स्थित होता है। ये जो पूर्व मुख गुहा प्रीओरल कैविटी है ये वाली, और ये जो ओइसोफेगस है इन्हीं के बीच में स्थित होता है। देखने तो फेयरनिक्स ये बीच में ही तो स्थित है। इसमें प्रायः डायलेटरल मांसपेशियां होती हैं। यह मांसपेशियां उन कीटों में अधिक विकसित होती हैं जिनमें फेयरनिक्स चूसक पंप बनाते हैं, यानी कि जो पियर्सिंग और सकिंग टाइप के इंसेक्ट होते हैं, जो चुभोने और चूसने वाले इंसेक्ट होते हैं, उनमें ये फेयरनिक्स जो ये वाली चीज़ होती है, ये वाली जो पतली सी पाइप दिख रही है, ये क्या होती है, थोड़ी ज़्यादा विकसित और उसकी मांसपेशियां थोड़ा ज़्यादा मजबूत हो जाती हैं।
ठीक, अब अगला क्या है, ऑइसोफेगस। फेरनिक्स हो गया, अब ऑइसोफेगस। ऑइसोफेगस ये बीच वाला भाग होता है। यह एक साधारण सीधी नली होती है जो कि सिर के पिछले भाग से लेकर वक्ष के अगले भाग तक फैली होती है, यानी कि हेड से हेड के पीछे और थोरेक्स के स्टार्टिंग में, यानी हेड और थोरेक्स के बीच में जो जोड़ने वाला भाग होता है वहीं पे क्या होता है, ऑइसोफेगस होता है। फिर अगला क्या है, क्रॉप। अब इस इसे बाहर से देखने पर ऑइसोफेगस से केवल एक विस्तृत रूप होने की वजह से पहचाना जा सकता है। ये ऑइसोफेगस है और ये जो विस्तृत रूप है इसी वजह से हम इसको पहचान सकते हैं कि हाँ ये क्रॉप है। ठीक, ये जो विस्तृत वाला रूप है इसको हम क्रॉप कहते हैं। परंतु यदि सेक्शन काट कर देखा जाए तो क्रॉप के कई रिज होते हैं। ठीक, इसके कई स्क्लेरोटाइज्ड रिज्ड होते हैं जो तिरछी दिशा में ट्रांसवर्स लगे होते हैं, जो कि ऑइसोफेगस से भिन्न होते हैं। ये बाहर से देखने में तो एक ही टाइप से लगता है, लेकिन जब अंदर से हम इसको काटेंगे तो ये तिरछी तिरछी दिशा में इसमें रिज लगे होते हैं। इसी वजह से हम इसको ऑइसोफेगस से अलग मानकर अध्ययन करते हैं क्रॉप का। अब क्योंकि इसमें भोजन जमा होता है अतः इसकी दीवार पतली होती है तथा मांसपेशियां कम विकसित होती हैं। इसे जो क्रॉप होता है, क्रॉप में ही आकर पूरा भोजन इकट्ठा होता है। यहाँ पर भोजन सेलिवेरियम में भोजन चबाया जाता है और यहाँ पर क्रॉप में आके भोजन इकट्ठा होता है। अभी यहाँ केवल इकट्ठा हो रहा है। अब फिर अगला क्या है, अगला भाग है गिजार्ड। गिजार्ड बाहर से देखने में तो क्रॉप में ही जुड़ा रहता है, लेकिन यहाँ अंदर से एक वाल्व होता है, उसी वाल्व के आगे जो वाला भाग होता है उसको हम गिजार्ड कहते हैं, और आगे जो होता है, इधर जो होता है इसको हम क्रॉप बोलेंगे, और इधर जो होगा उसको हम गिजार्ड बोलते हैं। यह क्रॉप के पीछे स्थित होता है। ऊपर से देखने पर इसे क्रॉप से अलग नहीं किया जा सकता, परंतु आंतरिक रूप से गिजार में लंबाकार उभार होता है जिस पर काइट के बने दाने लगे होते हैं। गिजार्ड का पिछला हिस्सा संकुचित होता है। देखो गिजार्ड का जो पिछला हिस्सा है ये वाला, यहाँ से देखो ये ये संकुचित है, थोड़ा सा दब नहीं गया, इसको थोड़ा संकुचित होता है, जिसके सिर की आंतरिक सतह पर सिक्स we के आकार के ऐसे ऐसे आकार के छह रचनाएं लगी होती हैं। इसी टाइप से ऐसे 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 छह रचनाएं लगी होती हैं। ठीक, तो इन्हीं को हम क्या कहते हैं, सिक्स we आकार की रचनाएं, जो कि गिजार्ड के उभारों के साथ कार्डियक वाल्व यह रचना, कार्डियक वाल्व की रचना बनाती हैं। ये गिजार्ड के उभारों के साथ ही मिल जाती हैं और इसको कार्डियक वाल्व की एक रचना बनाती हैं। इसलिए मैंने कहा था गिजार्ड जो होता है ये एक वाल्व के तरीके से काम करता है। भोजन इसके अंदर चला जाता है लेकिन वापस फिर नहीं आता है। अब आता है मिडगट, यानी कि इसको हम बीच वाली आंत कहते हैं।
यहीं पर भोजन पचने वाला जो काम होता है, भोजन यहीं पर पचता है। यह यकृत सीकी अथवा कार्डियक वाल्व से लेकर, यानी कि यहाँ से ये जो कार्डियक वाल्व है जहाँ ये दब गया है, ये कार्डियक वाल्व से लेकर मलपेगियन ट्यूब्यूल्स यहाँ तक, मलपेगियन ट्यूब्यूल्स तक या फाइलोरिक वाल्व तक होता है। यहाँ पे एक फाइलोरिक वाल्व होता है, तो यहाँ से यहाँ तक ये जो बीच में होता है इसको हम क्या कहते हैं, इसको मिडगट कहते हैं। इसकी दीवार में निम्नलिखित परतें होती हैं। अब इसकी दीवार में जो मिडगट है, इसकी दीवार में कौन कौन सी परतें होती हैं? पहले तो है पेरियोट्रॉपिक मेम्ब्रेन, ठीक, उसके बाद फिर क्या है, इंथेरिक मेम्ब्रेन, फिर अगला क्या है, बेसमेंट मेम्ब्रेन, फिर सर्कुलर मेम्ब्रेन, उसके बाद लॉन्गिट्यूडिनल मसल्स, ठीक, और ये सर्कुलर मसल्स है, थोड़ा हम देखने पे, और इसके बाद फिर ये क्या है, पेरिसोनल मेम्ब्रेन है। तो ये इसकी इतनी निम्नलिखित परतें होती हैं जिसमें से सबके अलग अलग काम होते हैं, लेकिन मुख्य जो काम होता है लार बनाने वाला, वो किसका काम होता है, इंटेरिक एपिथेलियम का होता है। तो इसी के बारे में हम पढ़ते हैं। तो इंटेरिक जो एपिथेलियम होता है इसके मुख्य पांच कार्य होते हैं। अब वो पांच कार्य कौन कौन से होते हैं, ये मिडगट के अंदर ही पाया जाता है। ये जो मिडगट होता है इसी के अंतर्गत ये सभी पाए जाते हैं, जिसमें से हम केवल इसी का अध्ययन करेंगे क्योंकि यही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इसका क्या काम होता है, पाचक रस बनाना। पाचक रस जिसको हम एंजाइम भी कहते हैं, ये भोजन को पचाने का काम करती हैं। ये बनाते हैं भोजन का अवशोषण करना, जैसे हमारी छोटी आंत में भोजन अवशोषित होता है उसी तरीके से यहाँ भी भोजन का अवशोषण होता है और भोजन क्या होता है, रक्त में मिल जाता है। भोजन को अवशोषित होने के बाद जो उसमें न्यूट्रिएंट होते हैं, पोषक तत्व होते हैं, वो रक्त में मिल जाते हैं। फिर नई कोशिकाएं उत्पन्न करना, जब रक्त में मिलेगा पोषण पाएंगी कोशिकाएं, तो कोशिकाएं जब पोषण पाएंगी तो सेल डिवीजन करेंगी और नई कोशिकाओं का निर्माण करेंगी। और खाते समय जो इंसेक्ट भोजन लेता है उसमें जो पानी बचा रहता है वो पानी भी इसी मिडगट में, मिडगट के इंटेरिक एपिथेलियम में अवशोषित होता है। और त्याज्य पदार्थ यानी कि जो अपशिष्ट पदार्थ बच जाते हैं इनको बाहर निकालने का काम भी यहीं पर होता है। अब अगला है हिंडगट। ये मलपीघियन ट्यूब्यूल्स जो चल रहा, वो सॉरी, ये जो एलिमेंट्री कैनाल चल रहा था इसका ये तीसरा भाग है। कौन सा भाग, जिसको हम हिंडगट कहते हैं। मिडगट के पिछले भाग से लेकर यहाँ से ये पिछले भाग से लेकर और गूदा तक, ठीक, ये खुदा लिख उठा है, इसको गूदा लिख लेना, यानी कि यहाँ तक, ये एनस तक, एनस माने गूदा, यहाँ तक हिंडगट कहते हैं। यहाँ से लेके यहाँ तक जो ये पूरा होता है इसको हम हिंडगट कहते हैं। यह उदर के चौथे खंड से लेकर दसवें खंड तक होता है। यहाँ पे यह है, ठीक।
यह यह उदर के चौथे खंड से लेकर दसवें खंड तक फैला होता है, यानी कि जो एब्डोमेन होता है, हेड थोरेक्स के बाद जो एब्डोमेन होता है, एब्डोमेन के फोर्थ खंड से लेके और ये टेंथ खंड तक होता है। ठीक, इसके निम्नलिखित भाग होते हैं। अब इसके कौन कौन से भाग होते हैं ये देख लेते हैं। इलियम होता है, सबसे पहला भाग क्या होता है? इलियम, ये वाला भाग यहाँ तक, ये वाला भाग को हम क्या कहते हैं? इलियम। फिर उसके बाद दूसरे वाले भाग को कॉलम कहते हैं, यहाँ यहाँ वाले भाग को देखो एक बार फिर से दिखा देते हैं। इस वाले भाग को हम क्या कहते हैं? इलियम। इस वाले भाग को क्या कहते हैं? कॉलम। इस वाले भाग को कहते हैं रेक्टम। इलियम, कॉलन और रेक्टम, ये तीन भाग होते हैं। अब इलियम का क्या कार्य होता है? यह छोटी नली होती है, ये देखो एक छोटी सी नली है जो पीछे की तरफ पतली होती है, यानी कि ये पीछे की तरफ ये पतली होती है। इसकी आंतरिक दीवार में कई उभार होते हैं। इसके जो अंदर से हम देखेंगे तो बाहर से दिख रहा है, अंदर से देखेंगे तो इसमें कई उभार होते हैं। फिर अगला क्या है? कॉलम। बाह्य आकृति से देखते हुए कॉलम को इलियम से अलग नहीं किया जा सकता। यहाँ जो देखो कॉलम और इलियम अलग कर पाओगे, समझ नहीं आ रहा है, लग रहा है कि जैसे एक, एक ही चीज़ है, बस केवल यहाँ पतला हो गया है, ठीक, लेकिन ये अंदर से देखने पर अलग होते हैं। जैसे यहाँ क्रॉप और गिजार्ड नहीं पता चल रहा था, वैसे यहाँ इलियम और कॉलम नहीं पता चलते हैं। बाह्य आकृति को देखते हुए कोलम को इलियम से अलग करना बड़ा मुश्किल है। केवल बाह्य आकृति के आधार पर अलग कर सकते हैं, ठीक, केवल आकृति के आधार पर अलग कर सकते हैं, क्योंकि कुछ कीटों में एस के आकार की होती हैं तथा पतली होती हैं। ये वाला जो भाग होता है, यह ये वाला भाग देखो एस के ऐसे बना है, ऐसे एस तो बनता है, ऐसे ऐसे एस बन गया ना, तो इसी आकार का होता है, इसीलिए हम इसको थोड़ा सा अलग कर पाते हैं। किससे? इससे, इलियम से अलग इसको थोड़ा सा कर पाते हैं। यह पांचवें और छठवें खंड में स्थित होता है, ठीक। चौथे खंड में क्या होता है? इलियम होता है, और पांचवें से छठवें खंड के अंतर्गत क्या होता है? कॉलम होता है, और उसके बाद फिर रेक्टम का काम शुरू होता है। रेक्टम क्या होता है? ये वाला अंतिम भाग होता है रेक्टम, जहाँ पे जो मल के रूप में जो अपशिष्ट पदार्थ होते हैं वो आके यहाँ पर कुछ देर के लिए रुके रहते हैं। यह पतली दीवार का बना होता है एवं अगले तथा पिछले दोनों सिरों पर पतला होता है। यहाँ आगे भी पतला है और पीछे भी पतला है, बीच में मोटा होता है। इसी मोटे भाग के अंदर अंगुलियों के आकार के छह रेक्टल पैपिलाई होते हैं, ठीक, पैपिलाई होते हैं तथा बाहर की ओर छह लंबी मांसपेशियों की धारियां होती हैं। ध्यान से देखो, इसमें ये तीन धारियां दिख रही हैं, यहाँ रेक्टम की एक तीर गई है, ऐसे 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 तीन धारियां बनी हैं, तो तीन धारियां इस तरफ से हैं और तीन धारियां पीछे की तरफ से हैं, तो इसको हम छह मांसपेशियों की इसमें धारियां होती हैं बाहर की तरफ से, और अंदर की तरफ से क्या होती है, छह रेक्टल पैपिलाई होते हैं।
अब जो होता है सेलिवरी ग्लैंड, ये एक प्रकार की सहायक ग्रंथि है, ये वाली प्री ओरल कैविटी मैंने पढ़ा दिया था, उसके बाद एलिमेंट्री कैनाल, और फिर क्या था, सहायक ग्रंथियां जो कुछ थी, सेलिवरी ग्लैंड जो थी उसमें से एक ये सेलिवरी ग्लैंड यानी कि लार ग्रंथियां हैं। टिड्डी में ये एक जोड़ी पाई जाती है जो फोरगट के नलिका के रूप में निकलकर दो भागों में विभाजित हो जाती है। यहाँ से निकलती है और दो भागों में, यहाँ से निकलती है और दो भागों में विभाजित हो जाती है। एक भाग ये गया है तो इसका चित्र इधर दिख नहीं रहा है, ये पीछे के साइड में है और ये आगे वाला एक दिख रहा है। ये एक जोड़ी होता है पूरा, तो एक दिख रहा है, एक पीछे जो है वो हमें दिख नहीं रहा है, विभाजित हो जाती है। प्रत्येक नलिका वक्ष भाग के वक्ष भाग में पीछे की ओर कुछ दूर आकर पुनः कई शाखाओं में विभाजित हो जाती है। अब ये जो प्रत्येक जो दो होती हैं तो उसमें प्रत्येक प्रत्येक जो होती हैं वो आके यहाँ आगे कई भागों में विभाजित हो जाती हैं। ऐसे एक दो तीन चार एक पांच भाग में देखो विभाजित हो गई है और ये विभाजित होकर अंगूर के गुच्छे का रूप धारण कर लेती हैं। लगता है जैसे अंगूर के ये गुच्छे हैं। इन्हीं को हम क्या कहते हैं, सहायक ग्रंथियां कहते हैं, एसेसरी ग्लैंड कहते हैं। Thank for the attending my class. If you like the video do not forget to subscribe my channel Success with Smart Learning. दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और अपने जो सुझाव हैं उसको कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करें और सब्सक्राइब करें, जिससे मेरा मोटिवेशन बढ़े और मैं इसी तरीके से और भी वीडियो लाता रहूँ। मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए thank you. मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए thank you.